आइए बच्चों, तो आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस क्लास में। और आपको आज जो है चैप्टर 15 NCERT की बुक का पढ़ाया जा रहा है। थोड़ा बहुत तो आपको पहले भी इसके बारे में गाइडेंस दे दिया गया था, <coughs> लेकिन यहाँ मैं डिटेल्स में आपको बताऊंगा कि हमारा जो लेसन है वो कैसे प्रोसीड करता है। यहाँ देखिए कि light travel along a straight line. इसमें आप देखेंगे कि Light जो होता है वो हमेशा एक स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करती है। और इसकी जो सबसे बड़ी खूबी क्या होता है स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करने का, कि अगर आपको इसको बेंड करना है तो आपको रिफ्लेक्ट करना होगा। इसका एक बहुत छोटा सा एक्सपेरिमेंट है कि आप ट्यूबलाइट जला लीजिए और ट्यूबलाइट कहीं पे Light जैसे कैंडल जल रहा है और कैंडल को एक पाइप की नज़र से आप देख, पाइप के थ्रू देखिए, तो देखने पे आप ऐसा पाएंगे कि ये जो Light है वहाँ तो दिख रही है, लेकिन जैसे ही आप पाइप को मोल्ड कर दे रहे हैं, मोड़ दे रहे हैं, तो फिर आपको दिखाई नहीं देगी Light. तो ये इस बात को शो करता है कि light always travel in a straight line. Okay, तो इस एक्सपेरिमेंट को आप देख सकते हैं, घर पे भी कर सकते हैं। अब आ जाइए, दूसरा प्रॉपर्टी जो है वो है रिफ्लेक्शन से रिलेटेड। तो Light में जैसे रिफ्लेक्शन हो रहा है, आप रिफ्लेक्शन को कब महसूस करते हैं? जैसे आप आईना रख लिए, आईना के आगे अगर कहीं से Light का सोर्स आ रहा है उस जगह पे आईना लगा दीजिए तो देखिएगा कि Light रिफ्लेक्ट होके जाएगा। अब आप इसको बहुत साइंटिफिकली कर सकते हैं, जैसे कि आपके स्क्रीन पे दिख रहा है कि एक प्रोटेक्टर है और प्रोटेक्टर पे आप लेजर Light एक डालते हैं एंगल पर और प्रोटेक्टर के नीचे, मैं कर्सर से आपको दिखाना पा, पा रहा हूँ कि यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कर्सर नीचे जो छोटा सा ग्लास दिया हुआ है उस ग्लास पर जो ये पर्टिकुलर एंगल पर जब Light पड़ती है, एक पर्टिकुलर एंगल से जब Light अंदर की ओर इंटर करती है तो एक पर्टिकुलर एंगल से भी Light बाहर की ओर निकलती है। तो इसका मतलब ये हो गया कि Light में रिफ्लेक्शन होता है, लेकिन उसके लिए सरफेस का ट्रांस मतलब रिफ्लेक्टिंग होना ज़रूरी होता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि when a light fall on a mirror, direction of a light changes. This change in the direction of a light by the mirror is called reflection of light. और इसी एक एक्टिविटी को आप कर सकते हैं। Light जब किसी चेंज हो जाती है अपनी डायरेक्शन तो वो रिफ्लेक्शन होता है थ्रू the glass mirror. अब आप देखिए भाई, प्लेन मिरर पे इमेज कैसे फॉर्म होता है। प्लेन मिरर के इमेज की बात यहाँ पर आपसे की जा रही है। तो भाई देखिए, आईने के सामने आप खड़े हो जाइए, आप आईने से जितनी दूरी पर रहेंगे अंदर में मिरर भी आपके उतनी ही दूरी पर बनेगा। तो कुछ सर्टेन जो हैं इनके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, जिस कैरेक्टरिस्टिक्स को मैं यहाँ आपको बताना चाहूँगा। जैसे image form by a plane mirror, एक प्लेन मिरर के द्वारा इमेज जो है वो किस तरह से बनता है। तो देखिए कि इमेज साइज is erect, आपको लगेगा कि जो अंदर में इमेज बन रहा है वो लंबा खिंचा हुआ है। Image is the same size as the object, image is the same distances from the mirror as the object is.
In front of it. आप मान लीजिए उसके सामने आप खड़े हो जाइएगा तो आपको वो उतना ही दूर नज़र आएगा, मतलब अंदर में आप देखेंगे कि जितनी दूरी पर आप खड़े हैं आईने से उतनी दूरी अंदर में आपके तस्वीर बन रही है। और दूसरा है कि ये वर्चुअल बनता है आईने में, मतलब आप इसको किसी भी तरीके से स्क्रीन पे नहीं ले सकते हैं, जो प्लेन मिरर में होता है, ठीक है ना। तो प्लेन मिरर में इमेज जो है हमेशा वर्चुअल बनता है, लेकिन रियल बनता है। जैसा आदमी होता है, जैसा लोग होता है, उसी तरीके से उसका जो है तस्वीर बनता है। ओके स्टूडेंट्स, अब आ जाइए स्पेरिकल मिरर की बात हम आपसे कर रहे हैं। स्पेरिकल मिरर में आप देखेंगे कि जो हमारा ये सॉरी हमारा जो ये मिरर है स्पेरिकल मिरर, वो बेसिकली कर्व होता है। आप चम्मच का उदाहरण ले लीजिए, चम्मच का जो एकदम नया चम्मच है तो आप उसमें चेहरा देख सकते हैं। तो चम्मच का जो मुड़ा हुआ भाग है, पीछे से जो निकला हुआ है, तो जिधर की ओर निकला रहता है उसको कॉन्वेक्स बोलते हैं, जो धंसा हुआ भाग होता है उसको कॉन्केव बोलते हैं। तो spherical mirror are curved mirror, ठीक है। If reflecting is inside, spherical mirror is called concave mirror. जब अंदर से जो धंसा हुआ भाग है वो कॉन्केव कहलाता है, जो बाहर का उठा हुआ भाग है वो कॉन्वेक्स कहलाता है। आप स्टेनलेस स्टील के स्पून को एक रिफ्लेक्टिंग मिरर के तौर पे इस्तेमाल करके आप देख सकते हैं। और कॉन्केव और कॉन्वेक्स मिरर की अलग-अलग प्रॉपर्टीज हैं, मतलब उसके अलग-अलग जो है ना सो डिफरेंट कैरेक्टर्स हैं, डिफरेंट उसके वर्चूज हैं, मतलब उसके गुण हैं, ठीक है ना बच्चों। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा थोड़ा, और आपको ये समझ में भी आएगा जब आगे क्लासेस में जाएंगे। अब इमेज हमें तभी दिखाई देता है जब एक तरफ उसकी सिल्वर लाइनिंग की होती है, मतलब ग्लास है उसकी सिल्वर लाइनिंग कर दिया जाए तो आपको इमेज दिखाई देने लगेगा। अब आ जाइए image form by the concave mirror. Concave mirror जो अंदर की ओर थोड़ा धंसा हो, कहाँ पर आप इसको देखेंगे? आप इसको डेंटिस्ट के यहाँ और नाई वगैरह जो होता है बार्बर उसके यहाँ देख सकते हैं। ये जो है इसमें जो इमेज बनता है देखिएगा कॉन्केव मिरर में आप देखेंगे कि इसमें जो है थोड़ा इरेक्ट बनता है, ऑब्जेक्ट से थोड़ा सा बड़ा बनता है ताकि उसके चेहरे वगैरह को अच्छे से आइडेंटिफाई किया जा सके। और इसमें है कि image may also be real can be obtain on a screen, virtual can not be obtain on a screen. दोनों कंडीशंस के इसके इमेज बन सकते हैं। इमेज इसमें इन्वर्टेड भी हो सकता है, होता है और इरेक्ट होता है, मतलब उल्टा होता है। आप जब लेबोरेटरी वगैरह में आएंगे, एक्सपेरिमेंट करेंगे तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। कुछ एक्टिविटीज़ हैं आप अपने घर पे कर सकते हैं, जैसे कि आप कैंडल ले लीजिए और कैंडल लेने के बाद जो है अगर आपके पास अगर मिरर है, कॉन्केव मिरर है, तो उसकी मदद से देखिए कि अगर आप ऑब्जेक्ट को 50 सेंटीमीटर की दूरी से पर रखते हैं, मिरर को ऑब्जेक्ट से 50 सेंटीमीटर की दूरी पर रखते हैं तो किस तरह का पोजीशन आता है। अगर आप 40 पे रखते हैं तो कैसा आता है, 30 पे रखते हैं तो कैसा आता है, 20 सी एम पे रखते हैं तो कैसा आता है, अगर 10 सी एम पे रखते हैं तो कैसा आता है। अब आ जाइए use of concave mirror. Concave mirror को आप देख रहे हैं कि रिफ्लेक्टर टॉर्च वगैरह के रिफ्लेक्टर में इसका इस्तेमाल किया जाता है। कार वगैरह का जो हेडलाइट होता है वहाँ इस्तेमाल किया जाता है, स्कूटर वगैरह में। कॉन्केव मिरर जो है डेंटिस्ट वगैरह भी इस्तेमाल करते हैं। कॉन्केव मिरर डॉक्टर वगैरह जो है ना वो दांत वगैरह को देखने के लिए, क्योंकि उसमें इमेज थोड़ा सा ना बड़ा और इरेक्ट दिखाई देता है तो थोड़ा देखने में उनको आसान होता है। और कॉन्केव मिरर क्या करता है कि रिफ्लेक्टिंग Light को पैरेलल कर देता है, तो Light बहुत दूर तक जाती है, इसलिए रिफ्लेक्टिंग ग्लासेस वगैरह में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो ये कुछ इसकी जो है बच्चों इम्पॉर्टेंट बातें थी। ये एग्ज़ाम वगैरह में भी ये क्वेश्चन पूछता है कि कॉनकेव मिरर का इस्तेमाल जो है कहाँ होता है, ठीक है ना। तो मुझे उम्मीद है कि आप इस बात को ध्यान में रखेंगे। और इसके बाद हम लोग आपका जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा वो होगा कॉन्वेक्स मिरर के बारे में। अब देखिए कॉन्वेक्स मिरर, तो कॉन्वेक्स मिरर को सबसे अच्छ-, अच्छे तरीके से हम लोग जो है जैसे कार, स्कूटर, मोटरसाइकिल, इन सब में जो, अ, मतलब rear find view mirror, mirror जो लगा होता है वो बेसिकली कॉन्वेक्स मिरर ही होता है। ऑब्जेक्ट अपने आकार से छोटा दिखाई देता है, दूर दिखाई देता है, लेकिन ये वाइड एंगल होता है, बहुत दूर तक का इसमें इमेज आ जाता है। इसलिए कार के बगल में ये लगा होता है ताकि पीछे से आने वाली चीज़ों का ड्राइवर को एक प्रॉपर व्यू मिल सके, है ना। तो ये भी वर्चुअल होता है, मतलब can not be taken on a screen, थोड़ा ये छोटा होता है इमेज साइज इसमें, और ये कार, स्कूटर, इन सब जगहों पर ये लगे हुए होते हैं। तो इस चीज़ को थोड़ा सा आप लोग ध्यान देंगे। अब आ जाइए लेंसेज। देखिए लेंसेज जो होता है वो ट्रांसपेरेंट होता है, उसमें Light आर पार आ जा सकती है। और लेंसेज बेसिकली रिफ्लेक्शन नहीं रिफ्रैक्शन के प्रिंसिपल पे वर्क करता है। हम यहाँ कन्वेक्स लेंस की बात करेंगे जो मोटा होता है, बीच में मोटा और दोनों तरफ पतला होता है। हम्म, तो इनको जो हम लोग कन्वर्जिंग लेंस बोलते हैं, क्योंकि ये जो Light जो आती है तो उसको जो है ना एक पॉइंट पर ये फोकस कर देते हैं। अब जैसे देखिए आप इसका बेस्ट एग्जांपल देखेंगे, जब आप पामिस्ट के पास जाते हैं, हाथ वाथ देखने वाला बात होता है, या ग्लोब वगैरह पर जब आप माने इमेज को मैग्नीफाई करके देखते हैं, या आप कभी-कभी कागज़ वगैरह जलाने के लिए जो जिस प्रकार से आप लेंसेज का यूज करते हैं, तो वो सभी आपके कॉन्वेक्स का एक बेहतरीन एग्जाम्पल है। कॉन्केव क्या होता है, वो बीच में पतला होता है, दोनों तरफ मोटा होता है, है ना। तो ये बेसिकली डाइवर्जिंग लेंस होते हैं। इसमें Light जो है मेन अपने मेन पॉइंट से आगे की ओर माने बाहर की ओर जो है मूव करती है। जैसे ग्लास वगैरह जनरली छोटे बच्चे जो लगाते हैं, जैसे मैं भी जो लगाता हूँ, वो सभी जो है आपके आ, क्या कहें कनकेव लेंस के हैं। अब आ जाइए किस तरह का ये इमेज बनाता है। तो कॉन्वेक्स जो है बेसिकली इमेज जो बनाता है वो स्मॉलर या लार्जर दोनों बना सकता है। वो डिफ-, डिपेंड करता है कि ऑब्जेक्ट उसके फोकस से कितनी दूरी पर है, ठीक है। अब जो है ना इमेज इसमें भी रियल होता है, लेकिन स्क्रीन पर भी लिया जा सकता है, माने और कभी-कभी पोजीशन के गलत होने से वर्चुअल भी हो जाता है, है ना। इमेज जो है इन्वर्टेड और इरेक्ट होता है, मतलब इमेज उल्टा भी होगा और इरेक्ट भी होगा, माने खींचा हुआ लंबा। Image form by concave lens में देखेंगे कि कॉनकेव में जो होता कन <clears throat> उसमें अलग अलग तरह से इमेज बनते हैं। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका जो कॉनकेव लेंस है, तो image form by the convex mirror में आप देखेंगे कि मिरर वर्चुअल होता है और इसको जो है आप स्क्रीन पर नहीं ले सकते हैं। Image is smaller in size than object. Lenses are use in spectacle, microscope, telescope और कैमरा में इसका इस्तेमाल हम लोग करते हैं। अब देखिए भाई, यहाँ पर आ गया कि एक सनलाइट। सनलाइट में बेसिकली आप देखेंगे कि वाइट और कलर टाइप का होता है। हम्म। आप Prism देखिए, Prism से जैसे ही सनलाइट को आप गुजारेंगे तो सनलाइट जो है ना अपने स्पेक्ट्रम में टूट जाता है। जैसे इसको VIBGYOR भी बोलते हैं, VIBGYOR, जैसे violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, okay. तो कुल मिलाकर इस तरह के सेवन जो है ना कलर से मिलकर Light बना होता है और इसको Light जब स्प्लिट होता है तो उसको स्पेक्ट्रम बोलते हैं, ठीक है ना। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान में रखिएगा बच्चों। अब <clears throat> इसके बाद हम लोग जो है इसमें दूसरे एक्सपेरिमेंट्स वगैरह है देखेंगे। इसको जनरली आप लोग कहाँ देखते हैं, तो जब आ, बारिश होता है और उस समय जो रेनबो बन फॉर्मेशन होता है, रेनबो फॉर्मेशन के वक्त में भी आप इसको देख सकते हैं, ठीक है ना, क्योंकि वहाँ पर जो है ना इस वाटर का स्मॉल ड्रॉपलेट जो है वो Prism का काम करता है, ठीक है बच्चों। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये चीज़ समझ में आ रही होगी। इस पर एक न्यूटन ने इस तरह का एक एक्सपेरिमेंट भी किया था।